लग्या आज आज स्वेटी नो फैर वर अमबाक करें लें इंडिया के बारे में तो देखिएगा आपके सामने विब्ले में है नेशले के और देखिए डिसमबार 2018 में जो पाफोंच रही है देखिए वो अवरॉल काफी नेगिटिव रही है तो चलिए आएए बात करतें इस देखेगा मैं आपको बता दूँ उन्हें पहले quarter on quarter on खुम्जक्र करने वाले चीज का और देखेए net sales के बार में मैं आपको बता दूँ देखें net sales जो हैं की इस बार 2878 के लगबग रही है जो पिछले quarter यानि की सितंबा 2018 में 2921 के लगबग ती तो आप खुद देख लीजे ग्रावट दिखाई पड़ी है और देखेएगा तक्रीवन ग्रावट की परसेंटेज है वह है 1.48% के लगबग नहीं बात करते हैं देखेगा अपरेटिंग प्रावट के बारे में ठीक है जो इनका प्वर बिजनस से आता है तो देखेगा वह 550 करोड के लगबग है अब बात करते हैं पिछले quarter की तो देखेगा वह था 725 तो फिर गिलावट 24% की CBCD गिलावट हमें दिखाई पड़ेगी इस पाटर में वहीं बात कर करते हैं देखेगा एक सुपनल आइटम की कोई प्रॉफिट कोई लॉस नहीं देखेगा नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो देखेगा आपको 341 करोड के लगबग जो की पिछले quarter में था 446 करोड के लगबग तो देखेगा CDCD गरावट तकरीबन 23.39% के लगबग तो देखे यह और आपकी margins के बारे में बात कर लेते हैं देखेगा आपकी operating margins जो है वो देखेगा इस बार जो है खट गई है इस बार 19 है पिछली बार 24.67 के लगबग तो देखे आपको CDCD गरावट देखने के लिए मिलेगी quarter on quarter में वही year on year की बात कर लेते हैं तो चलिए एक बार year on year में देखेगा year on year में हम देखे 2018 और 2017 को compare करेंगे तो देखे यह आप देख सकते है 2017 की बात करूँ तो देखेगा अगर sales की बात करें तो देखेगा sales improve हुई है year on year पे इसलिए year में जो थी बहुत ही देखेगा 2589 के लगबग वही बात करते है operating profit की तो देखेग का operating profit भी बड़ा है अगर हम year on year basis पे देखेंगे इसलिए बार हमारा जो December 2017 में था वो 533 के लगबग था वहीं बात करते हैं देखेंगा net profit की तो देखेंगा net profit भी बड़ा है December 2017 के compare में December 2018 में तो देखेंगा पहले 311 के लगबग आपको दिखाई देगा वहीं देखेंगा अभू चुपा है 341 के लगबग तो देखेंगे बड़ा है आपका तो year हमारी चीदे थोड़ी सी हमें इप्रोबाइस दिखाई दे रही है वहीं बात करते हैं देखेंगा margins की तो देखेंगा margins definitely कम्जोर हो चुके है मार्जिन के तार compromise हुआ है देखेंगे पहले 20.51 के लगबग था आप 19 है तो देखें और जो आपको रिजर्ट रिखाई देंगे देखेंगे यह रिजर्ट है देखेंगा negative यह रिजर्ट पूरी तरीके से मैं इनको negative भी कहुँगा देखेंगा और जबसे इनकी controversy हुची त किसी तरीके का चेंज नहीं वही बात करते है FFIs ने तो देखेंगे यह एक्षी चीज है FFIs ने अपनी छोड़ी चीश सदारी बढ़ाई है 0.25% के लगब वही देखेंगा जो दिसम्मर 2018 दिखाई पड़ेगी 12.36% के लगब दिखाई देगी वही इस सिदम्मर 2018 में 12.11% क तो देखेंगे अब मुचल फंड्स देखेंगा इन्होंने भी सदारी बढ़ा दी है पहले थी 2.42% आप देखेंगे जो बढ़ाई है 0.66% के लगब तो हो गए 3.08% के लगब तो यह काफी एची चीज है इस चीज को भी समझेगा वह देखेंगे इन्होंने गटाई अपन 1.18% के लगब पहले 5.38% थी आफ 4.2820% हो चुकिया है वहीं non-institution investors की बात करते हैं तो देखेंगा पहले 17.03% थी इन्होंने बढ़ा यह 0.28% के लगब तो अब भी 17.31% के लगब अदर डिया इस की बात कर लेते हैं तो देखेंगे इन्होंने घटा दी अपनी 0.01% के लग आपको 63.05% के लगब तो बहुत ही बाकी बात करते हैं majority stake solders को अने ऐसले में डिया इस हैं तो हम देख सकते हैं pledge कुछ भी रखा हुआ नहीं है हाला कि बैसे controversy हुझी तभी से आम ग्रावर फोल्सी इंखाई पड़ी वरना इस लगष स्टॉक को आप देखेंगे तो CD-Line की मूचल funds की बात करते हैं तो देखेंगा मूचल funds में बात करें तो देखेंगा 45 skins लगी हुए है देखें मूचल funds की 45 skins लगी हुए है वही FFIs कितनी हुषी हुए है इसमें 667 के लगब FFIs के अंदर है तो आप इस चीज को समझेगा चलिए आगे चलते हैं इसकी performance के एक बार जांच लेते हैं तो देखेंगा बंडे में आपको दिखाई देगा negative यानिकी down दिखाई देगा 0.28% के लगबग आपको down दिखाई देगा वहीं बात करते हैं चलिए one week की तो देखेंगा वन week में मैं आपको बता दू तो देखें आपके सामने लगा हुआ है यह down है तकरी इस चीज़ को आप समझेगा 6.17% के लगबग यह down है यह नीचे है वहीं चलिएगा इसके one month में भी week है one week में भी week है one month में भी week है year till date में भी देखेंगा इसकी performance जो है वह week है 4.73% के लगबग हमको यह down दिखाई देगा वहीं बात करते हैं अब one year की तो देखिए कैसी one year में देखते हैं आप देखिएगा वन year में देखने का बढ़िया देखिए यह उठीए परफॉर्मस 39.51% के लगबग आपको दिखाई पड़ेगा वहीं बात करते हैं तीन साल की तो देखिएगा तीन साल में देखेंगे तो आप देख सकते हैं बढ़िया वाले यह देखें यह इसको बोलते हैं stock यह ऐसे भागते हैं कि 109.17% के लगबग आपको इसकी परफॉर्मस अब दिखाई देगी तो इस चीज़ को आप समझेगा आपको 109.17 के लगबग यानि कि देख सकते हैं सीदा सीदा 109% आपको उपर दिखाई पड़ेगा वहीं 10 साल की बात करते हैं तो 10 साल में performance क्या है अगर आपके पास 10 साल पहले ही होता तो देखने वाली चीज़ है देखिएगा तकरीवन 603% के लगबग देखिएगा 603% के लगबग यह आप है तो देखिए यह performance होती है stocks की ऐसे अगर आपके portfolio में हो तो मज़ा आजाए तो देखिए ऐसे ही होने चाहिए अपके में अगर आप stock market में long run में पैसा कमाना चाहते हैं तो चलिए इसे के साथ मैं वीडियो को ही पर गतम करता हूँ आपसे भी लोग अपनी अगली वीडियो में चैनल पे अगर नई है तो चैनल को झाल